Hey everyone, welcome back to my channel Ammy creativity. This is Varsha. मैं अपने इस चैनल पर DIYs and craft related videos आपके लिए लेकर आती हूँ। फेस्टिव सीजन की शुरुआत हो चुकी है, तो उसी को देखते हुए आज मैं आपके लिए होम डेकोर के लिए बहुत ही क्विक एंड इजी से बनने वाले DIY का वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर DIY बनाने के लिए मैं न्यूज़पेपर और कार्डबोर्ड को यूज करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम न्यूज़पेपर से स्टिक को बनाकर रेडी कर लेंगे। सेम इसी तरह से हमें 16 स्टिक को बनाकर रेडी कर लेना है। तो मैंने सारी स्टिक को बनाकर रेडी कर लिया है। साथ ही मैंने कार्डबोर्ड से एल शेप को कट किया है। यहाँ पर मैंने 4 एल शेप को कट करके निकाला है। साथ ही 3-3 इंच के मैंने 4 स्क्वायर शेप को भी कट कर लिया है। अब इसकी एजेस पे हम मास्किंग टेप को अप्लाई कर लेंगे। हमने चारों पर मास्किंग टेप को अप्लाई कर लिया है। अब हम इसके ऊपर कलर अप्लाई करेंगे। अगर आपका कार्डबोर्ड इस कलर का है तो आप इसके ऊपर एक कोट व्हाइट एक्रेलिक कलर या जेसो का अप्लाई कर लीजिएगा, then आप उस पर कलर अप्लाई कीजिएगा। मेरा कार्डबोर्ड ऑलरेडी व्हाइट कलर का है, इसलिए मैं इस पर डायरेक्ट कलर अप्लाई करूंगी। यहाँ पर मैंने जो एल शेप के कार्डबोर्ड को कट किया था इसे स्क्वायर शेप में इस तरह से रख लिया है। अब हम इसके ऊपर ये जो पेपर के स्टिक बनाए हैं इन्हें हम FEVICOL से पेस्ट कर लेंगे। साथ ही सारी स्टिक को भी हम 13 इंच की लंबाई में कट कर लेंगे। तो सारी स्टिक हमने 13 इंच में कट कर ली है। अब इसे हम कार्डबोर्ड पर पेस्ट कर लेंगे।
हमने स्क्वायर शेप को बनाकर रेडी कर लिया है। अब हम इस पेपर स्टिक पर ब्लैक कलर को अप्लाई कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। हमारा कलर ड्राई हो चुका है। अब मैं इनके ऊपर गणपति जी और लक्ष्मी जी को ड्रॉ करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने इन्हें पेपर पर स्केच कर लिया है। अब इन दोनों को हम इन कार्डबोर्ड पर ट्रांसफर कर लेंगे। आप इसे कार्बन पेपर की हेल्प से भी ट्रेस कर सकते हैं। मैं इस कार्डबोर्ड पर इन्हें इस शेप में ट्रांसफर करने वाली हूँ। आप चाहे तो इस शेप में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। मैंने दोनों पर स्केचिंग कर ली है। अब हम इस पर कलर अप्लाई करेंगे।
तो मैंने 2 स्क्वायर पर गणपति जी और लक्ष्मी जी को बना लिया है और 2 पर मैं शुभ लाभ लगाने वाली हूँ। आप चाहें तो इसे कलर से भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर मार्केट में मिलने वाले स्टिकर को अप्लाई कर रही हूँ। इनके पीछे पर डबल साइडेड टेप लगा रहता है। आप चाहें तो इन्हें फेविबॉन्ड की हेल्प से भी पेस्ट कर सकते हैं। अब सेम यही, चलिए हम इनकी बॉर्डर को रेडी कर लेते हैं। तो अब इसे हम इस पैटर्न में सेट करते हुए पेस्ट कर देंगे। इन्हें पेस्ट करने के लिए मैं डबल साइडेड टेप का यूज कर रही हूँ। आप ग्लू गन या FEVICOL की हेल्प से भी पेस्ट कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, तो हमारा ये DIY बनकर कंप्लीट हो चुका है। देखिए, हमने वेस्ट मटेरियल को यूज करके कितना खूबसूरत सा DIY बनाकर रेडी कर लिया है। मैं इसके सेंटर में एक DIY tea light candle holder को यूज करने वाली हूँ। आप इसकी जगह पर किसी और DIY को भी यूज कर सकते हैं। अगर आप सिंपली इसे स्क्वायर शेप के साथ ही यूज करना चाहते हैं, यानी कि आप सेंटर में कुछ भी लगाना नहीं चाहते हैं, तो आप इसे छोटी साइज में बनाइएगा। मैं इसके सेंटर में इसे अप्लाई करने चाहती थी, इसलिए मैंने इसे थोड़े बड़े साइज में बनाकर रेडी किया है। I hope आप सभी को आज का DIY पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का DIY पसंद आया हो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा।